वेल्कम बाक तो एक बड़ी खबर आ रही है और हम आपको बता दें कि विजे माल्या का पासपोर्ट रद कर दिया गया है जी हाँ, M.E.A. ने रद किया है विजे माल्या का पासपोर्ट और ये P.T.I. के हवाले से ये खबर आए है विजे माल्या बहुत बड़े जो की बिजन साइकून है, काफी समय से विपादों में रहे हैं उनका पासपोर्ट रद कर दिया गया है, हम आपको बता दें कि M.E.A. ने रद किया है ये पासपोर्ट विजे माल्या का पासपोर्ट रद कर दिया गया है और P.T.I. के हवाले से ये खबर आई है विजे माल्या जो की बहुती बड़े जानेवारे बिजन साइकून है, उनका पासपोर्ट रद कर दिया गया है MEA ने रद किया है इससे पहले विजह माललय का पासपोर्ट सस्पेंड हुआ था लेकिन अब उसे रद कर दिया गया है और हमारे सम्वारता आलोक प्रियादर्शी फिलार हमारे साथ फोन पर हैं इस खबर के साथ आलोक और क्या क्या वाते हैं जो सामने निकल रही है हम कोशिश करेंगे कि ये आलोक से एक बार फिर से करेक्ट किया जा सके फिलहार हम आपको ये बता दें कि विजे मालय का पासपोर्ट रद कर दिया गया है M.E.A. ने रद किया गया है पहले विजे मालय का पासपोर्ट सस्पेंड हुआ था और अब M.E.A. ने रद कर दिया है विजे मालय का पासपोर्ट P.T.I. के हमाले से ये खबर सामने आई है और हमारे समवादता अलोक प्रियादर शिमारे साथ एक बार फिर से जुड़ गया है अलोक और क्या-क्या बाते हैं जो सामने आई है हम लगतार कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने समवादता से संपर्क कर सके लेकिन तलहाल हम अपने दर्शकों को बता दे कि विजे मालय का पासपोर्ट रद कर दिया गया इससे पहले उनका पासपोर्ट सस्पेंड हुआ था M.E.A. ने रद किया है विजे मालय का पासपोर्ट M.E.A. द्वारा रद हुआ है विजे मालय का पासपोर्ट जो की से पहले से स्पेंड किया गया था M.E.A. और हमारे सम्वारता आलोक प्रियादर्शी हमारे साथ एक बर फिर से जुरे है आलोक और क्या बाते हैं जो इस समय पता चलिए और क्या डेवलाप्मिंट्स है M.E.A. देखें जो विजे मालय का पासपोर्ट है उसको लेकर जो मिनिस्ट्री और एक्टरनल अफेर्स का स्टेट्मेंट आया है उसमें साफ्पर पर एक आ गया है कि विजे मालय को शोक और नोटीस देजा गया था जो कि इनफोर्समेंट ट्रेक्टरेक्स की तरफ उनके पास रिक्वेस्ट आई थी उसके बाद जो नौनमे लेवल वारंट उनके खिलाफ जो इशू हुआ है P.M.L.1.2002 के तहत और उसके बाद जो जवाब उनके तरफ से कर दिया गया है तो बजाईर से बात एक पास्पूर्ट को रद करने के वज़े से काफी बड़ी मुश्किले सामने आएगी विजे मालय को किसी वहां पर यूके में जहां पर होती है वहां की ऑथरेटी से अगर भारतिये जांच एजनसिया बात करती है तो वहां पर उनको आपके तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने का